दोस्तों अगर आप सीलिया में माइनिंग कर रहे हैं तो आप सभी को ये अपडेट मिल चुका होगा कि सीलिया की तरफ से यहाँ पे जो कॉइन है, कॉइन तो आप माइन कर ही रहे हैं, लेकिन आप सभी को फ्री में यूएसडीटी प्रोवाइड किया जाएगा। तो इसके लिए आप सभी तैयार हो जाइए। Free USDT कैसे प्रोवाइड किया जाएगा वो इस वीडियो में हम कवर करेंगे। साथ ही साथ काफ़ी और भी अपडेट्स हैं जो इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं, क्योंकि आप सभी देखेंगे कुछ दिनों में, यानी अक्टूबर यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है, तो कुछ दिनों में यहाँ पे काफ़ी सारे बड़े अपडेट्स आए हैं और मैंने इसके रिगार्डिंग आपको पहले से ही यहाँ पे जो भी जानकारी थी वो प्रोवाइड कर दी थी कि यहाँ पे प्ले स्टोर पे भी आपको एप्लीकेशन अपडेट मिल जाएगा। तो चलते हैं, ये प्रोसेस ही पूरा समझ लेते हैं। मैं आलोक आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने चैनल Technical Alok में। आपका कोई क्वेश्चन है, क्वेरी है, फटाफट से comment बॉक्स के थ्रू बताइए। चैनल पे नए आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इनकी सीईओ है इमैनुअल अफूला, और इनकी तरफ से आप देखेंगे एक से दो दिन पहले ही यहाँ पे एक अपडेट प्रोवाइड किया गया था। फिर यहाँ पे कुछ लोगों ने comment किया, फिर इनकी तरफ से एक रिप्लाई प्रोवाइड किया गया और वो मैं अभी आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं Celia's a mining to create for project that growth with us be cool got change for coming touching for everywhere from the look for how work for speed safety and iOS user. देखिए अगर आप एक एप्पल यूजर हैं तो आपको बता दें आप इसमें माइनिंग करना चाहते हैं, आप जाकर के इनकी वेबसाइट पे माइनिंग कर सकते हैं, यानी वेब माइनिंग ओपन कर दी गई है। लेकिन अभी अगर आप चाहें यहाँ पे एप्लीकेशन में माइनिंग करना तो एप्लीकेशन की माइनिंग आपके लिए ऑफ है, एप्लीकेशन में माइनिंग नहीं कर सकते हैं। इसका अपडेट अभी हम आपको प्रोवाइड करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे calendar for September thirteen and October first Android user. अब देखिए तीस जो यहाँ पे सितंबर था वो बताया गया था किसके लिए, जो एप्पल यूजर है, लेकिन जो यहाँ पे फर्स्ट अक्टूबर है वो किन के लिए बताया गया था, जो यहाँ पे एंड्रॉयड यूजर है। लेकिन आप एक एंड्रॉयड यूजर हैं तो आपको बताना चाहेंगे आप यहाँ पे अच्छा खासा यूएसडीटी अर्न कर सकते हैं, लेकिन यूएसडीटी की जो टर्म कंडीशंस हैं वो मैं आपको ये आपको बताऊंगा यहाँ पे क्या है। लेकिन उससे पहले मैं आपको यहाँ पे कुछ दिखा देता हूँ जो जानकारी निकल के आई है, क्योंकि जो सीलिया की माइनिंग है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे क्रॉस एक तरीके से आप देखेंगे यहाँ पे कंप्लीट होने वाली है। और आप अगर ऐसा सोच रहे हैं कि ये दो से तीन महीने चलेगी तो अब दो से तीन महीने नहीं चलेगी, लगभग एक से डेढ़ महीने में ही यहाँ पे क्लोज हो जाएगी, यानी अक्टूबर लास्ट या आप मानेंगे नवंबर पंद्रह यहाँ पे आपका ये क्लोज हो जाएगा माइनिंग। तो आप लोग अगर इसमें माइनिंग करना चाहते हैं तो बिल्कुल भी लेट मत होइए, माइनिंग शुरू कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पे जो भी अपडेट है वो मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। और टोटल जो डिस्ट्रीब्यूशन है सीलिया का अब यहाँ पे रेगुलेट, यानी एक तरीके से पर डे का पर डे आपके एप्लीकेशन में अपडेट शो करेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इनके द्वारा कुछ स्क्रीनशॉट शेयर किए गए थे, इनका मैं यहाँ पे आपको स्टेटस दिखा देता हूँ। यहाँ पे अगर आप इस नंबर को चेक करेंगे तो आप यहाँ पे जाँच कर पाएंगे कि जो यहाँ पे माइनिंग रखी गई थी वो सिक्सटी मिलियन रखी गई थी, यानी साठ मिलियन टोटल कॉइन रखा गया था। और ये जो साठ मिलियन यहाँ पे टोटल कॉइन रखा गया था ये लगभग अब यहाँ पे कंप्लीट होने वाला है। कुछ ही यहाँ पे बचे हुए हैं मिलियन जिनमें आप यहाँ पे देखेंगे ये जल्द ही कवर होके और यहाँ पे क्लोज हो जाएगी माइनिंग। वहीं अगर एक्सचेंज लिस्टिंग की बात करते हैं तो मैं आपको बताना चाहूंगा एक्सचेंज लिस्टिंग का अपडेट आपको दो हज़ार इक्कीस जनवरी में देखने को मिलेगा। और मैं आपको यहाँ पे जो Free USDT का अपडेट देना चाह रहा था वो आप देख लीजिए, क्योंकि इसके रिगार्डिंग जल्द ही वीडियो आएगी और कैसे आप अर्न कर पाएंगे इसका प्रोसेस हम आपको बताएंगे। लेकिन अभी आप यहाँ पे देख लीजिए ये जो सेक्शन यहाँ पे ऐड किया गया है, आप एक एप्लीकेशन माइनर है या आप वेब पे माइनिंग करते हैं फिर भी आपको ये सेक्शन देखने को मिलेगा। इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे बताया गया है how Celia building the largest integration exchange in Africa, add USDT address, BEP twenty address. अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जो लोग एड्रेस यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं वो एड्रेस ऐड कर सकते हैं, लेकिन जैसा कि मैंने बताया है यहाँ पे यूएसडीटी दिए जाएंगे फ्री में, तो वो आप देख लीजिए। मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ जो इनकी तरफ से अपडेट प्रोवाइड किया गया था, वीकली गिव अवे रहेगा इसका। आप देख सकते हैं Celians in our next update the trial for weekly referrals airdrop contest, यानी यहाँ पे वीकली एक एयरड्रॉप रखा जाएगा और ये रेफरल्स के रिगार्डिंग होगा। Position will be displayed on the dashboard and winner will be award in the USDT and Celia. अब यहाँ पे कहा गया है कि जो भी विनर होगा उनको हम यूएसडीटी प्रोवाइड करेंगे, लेकिन अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये डैशबोर्ड अभी ऐड कर दिया गया है तो अभी ये डैशबोर्ड यहाँ पे ऐड नहीं किया गया है, अभी इसके लिए आपको वेट करना है, ठीक है। अब कितना वेट करना है, कुछ घंटे आप वेट कर लीजिए, कुछ घंटे में ही ये इनेबल हो जाएगा। फिर हम आपको नेक्स्ट वीडियो में इसकी जानकारी प्रोवाइड करेंगे। Thank for building and the Celia ecosystem with stay tune for more interesting update. यानी आने वाले समय में आप देखेंगे जो यहाँ पे एप्लीकेशन का अपडेट है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। इनकी जो डेट प्रोवाइड की गई थी वो ऑलरेडी यहाँ पे चल रही है। तो यहाँ पे आप जानते हैं कि एप्लीकेशंस जो है यानी गूगल प्ले स्टोर पे काफ़ी ट्रैफिक होता है, तो उसकी वजह से एप्लीकेशंस यहाँ पे रिव्यू में टाइम लगता है। तो जो न्यू अपडेट है वो आपको जल्दी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ मैं आपको कुछ दिखा देता हूँ जो वेब माइनर है उनके रिगार्डिंग यहाँ पे एक फोटो यानी ये आप यहाँ पे एक इमेज शेयर की गई है, आप यहाँ पे देख सकते हैं सीलिया की तरफ से, और ये आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। इसमें जो सेक्शंस वगैरह हैं वो भी आप देख पाएंगे, जो वेब माइनर है उनका यहाँ पे देखने को मिल रहा है आपको। और केवाईसी का जो अपडेट है वो तो मैंने ओल्ड वीडियोस में यहाँ पे कवर किया था, माइन सीलिया, एयरड्रॉप और कम्युनिटी रेफरल्स, ये वेब माइनर के रिगार्डिंग यहाँ पे शेयर किया गया है, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है वेरीफाई रेफरल्स, और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है वीकली रैंकिंग, यानी एक वीक में जो भी आप रेफरल्स कर रहे हैं उनकी आपको रैंकिंग देखने को मिलती है। इसी के हिसाब से आप सभी को यहाँ पे यूएसडीटी प्रोवाइड किया जाएगा। तो यहाँ पे आप देख लीजिए अनवेरीफाइड रेफरल्स यहाँ पे तीन है और टोटल डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो मैं यहाँ पे आपको साफ दिखा देता हूँ। अभी तक इतना टोटल यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन हो चुका है, यानी यहाँ पे जो 60 मिलियन यहाँ पे टोटल कॉइन रखा गया था वो बिल्कुल नज़दीक पहुंच चुका है। तो जो भी मैंने अपडेट आपको प्रोवाइड किए हैं उनमें एक अपडेट मेन रहा है कि क्या ये कॉइन बर्न भी होगा, क्योंकि इसकी जो टोटल सप्लाई है वो कितनी है, 200 मिलियन, यानी 200 मिलियन। और यहाँ पे जो बताया गया उसके हिसाब से मैं आपको दिखाना चाहूँगा, क्योंकि इनकी वेबसाइट पे अगर आप अब आते हैं तो यहाँ पे कुछ चेंजेस वगैरह किए गए हैं। ये आपको देखने को मिल जाता है, is there any plan for Celia token burn, क्या कोई प्लान है सीलिया के पास जिससे टोकन बर्न किया जाए। तो Celia will spend a portion for it revenue each quarter buy back and burn Celia token. अब यहाँ पे बताया गया है कि सीलिया प्रत्येक क्वार्टर में, यानी जो भी यहाँ पे क्वार्टर होते हैं एक साल में, उस क्वार्टर में यहाँ पे सीलिया कुछ पार्ट जो होगा सीलिया कॉइन का वो यहाँ पे रेवेन्यू से खरीदेगा, यानी वापस खरीदेगा, और उसके बाद उस रेवेन्यू से खरीदने के बाद में जो यहाँ पे कॉइन आएगा उस कॉइन को बर्न कर देगा, यानी मार्केट से यहाँ पे कुछ कॉइन कम होता रहेगा।
यहाँ पे आप थोड़ा सा आगे देखेंगे, until we are able to lower the supply, total supply for token from 200 million to 100 million. अब यहाँ पे कहा गया है कि देखिए जो यहाँ पे 200 मिलियन टोटल सप्लाई है हमारी, उस सप्लाई को यहाँ पे हम कम करते रहेंगे। और यहाँ पे कहा गया है कि जो यहाँ पे 200 मिलियन है उसको घटा के हम 100 मिलियन पे लाएंगे, उसके बाद हम यहाँ पे बर्निंग बंद कर देंगे। यानी यहाँ पे टोकन का जो पोटेंशियल है बहुत ही अच्छा है, क्योंकि 100 मिलियन सप्लाई है, तो ये टोकन आप देखेंगे आराम से हाफ यूएसडीटी को जब लॉन्च होगा तब अगर कवर नहीं करता है तो कुछ समय में यहाँ पे कवर कर लेगा, क्योंकि यहाँ पे टोकन बर्निंग का भी मैकेनिज्म रखा गया है। आगे अगर आप बढ़ेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं the procedure reduce the quantity of the Celia token for all alter therefore retry and may impact for assets value. कहा गया है कि कॉइन की जो वैल्यू है लगातार उसको हम इंक्रीज करने पे फोकस करेंगे, यानी इसका जो यहाँ पे एसेट्स, यानी आप एक तरीके से जो कॉइन है उसी को मान सकते हैं, तो इनको हम यहाँ पे इंपैक्ट सीधा सीधा पड़ेगा कॉइन के प्राइस पे जब यहाँ पे बर्न होगा। और यहाँ पे जब आप मान सकते हैं कि 100 मिलियन यहाँ पे रहेगी तो आपका तो टोकन कहीं नहीं जा रहा है, आप सेल करेंगे वो आपका जाएगा, आपके पास जो आप माइन कर लेंगे आज वो तो आपका कहीं नहीं जाएगा। तो जिन लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है भाई साहब ज्वाइन कर लीजिए, आगे आपको पछताने के अलावा इसमें कोई चांसेस नहीं मिलेगा। बहुत सारे लोगों के बहुत सारे यहाँ पे कमेंट्स आते हैं, कुछ फीडबैक आते हैं, किसी का कुछ फीडबैक आता है, सभी अपना अपना फीडबैक रखते हैं। लेकिन मैंने हमेशा से कहा है कि सीलिया को आप मिस नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पे सप्लाई बहुत ही कम है। और जो भी आप सभी के अब इसके रिगार्डिंग कोई क्वेश्चंस हैं, क्वेरीज हैं, आप हमें बता सकते हैं, लेकिन यूएसडीटी को मिस नहीं करना है, वीडियो जल्दी आएगा। Thank you for watching.